हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे pbks vs dc dream11 prediction. एक तरफ है पंजाब किंग्स, दूसरी तरफ है दिल्ली कैपिटल्स। बेहद इंपॉर्टेंट मैच है भाई। मेरे तो बड़े ही खुशी के माहौल चल रहे हैं क्योंकि भाई वापसी हो गई है ऋषभ पंत की। एक साल पहले आपको पता है इनका एक्सीडेंट हुआ था, तब से ये काफी बीमार रहे थे और काफी देर ये इंजर्ड रहे हैं, इवन चला तक नहीं जा रहा था। एक साल बाद हुई है कमबैक और हम सब एक्साइटेड हैं। आप एक कमेंट ऋषभ पंत के नाम पे जरूर करें। बाकी भाई जैसे यूजुअली रहता है, अगर आप देखो यहाँ पे 50 प्लेयर दोनों टीम्स के 25-25 प्लेयर, एकदम नए भी कुछ सितारे हैं भाई। एक ऐसा मिस्ट्री स्पिनर लेके आया हूं जैसे लास्ट ईयर सुयश शर्मा को लेके आया था और उससे कितने लोगों को गेम जिताया था आपको याद ही होगा। तो बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें बताने वाला हूं, जस्ट आपको इतना ध्यान रखना है। अगर आप हमारे यहाँ पे नए हैं सब्सक्राइब करना है, वो सब बातें बताऊंगा। वीडियो फुल देखना, बिल्कुल भी आपने लाइटली नहीं देखनी बात, ये फुल वीडियो देखनी है। अब दोस्तों आप देख रहे हो हमारा टेलीग्राम चैनल, यहाँ पे मैं आपको फाइनल अपडेट्स देता हूँ। जैसे ही टॉस यहाँ पे हो जाता है भाई, ग्राउंड डायमेंशंस, बल्लेबाजी क्रम, कौन कितने ओवर डाल सकता है, हर चीज मेरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आती है। मैं वॉइस मैसेज भेजता हूँ भाई। पहले मैचेस में ना स्क्वाड चेंजेस हो सकते हैं, जैसे एनरिक नोटिया अभी अवेलेबल नहीं है, उनका बेबी होने वाला है, तो उनकी जगह कौन सा पेसर खेलेगा, कोई नया आ गया तो भाई वो गेम बना सकता है। ये सब चीजें बताता हूँ, ये ऑडियोज आपके लिए बहुत जरूरी होती हैं, तो जल्दी से आ जाए। 4,50,000 लोग हमारे यहाँ पे भरोसा कर रहे हैं, cric11forecast में जुड़ चुके हैं और आप नहीं आए हैं तो आप पहले ही लेट है। जस्ट लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में, मुफ्त है, एकदम फ्री है, एकदम आपने आ जाना है। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी डेली वीडियोस कैसे देखोगे? ग्रैंड लीग की भी वीडियो आएगी इस मैच की, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। ये जो सब्सक्राइब आपका है ना, मुझे मोटिवेट करता है और आपको विन भी करवाता है, तो सब्सक्राइब करके bell icon press, all notification on. अब यहां पर हम मैच की बात करेंगे भाई। एक ऐसा सा स्टेडियम है, फोटो देख के तो लग रहा है एकदम नया स्टेडियम बिल्कुल बनने वाला है, एकदम बनना हुआ लग रहा है। बिल्कुल भाई स्टेडियम पूरा रिस्ट्रक्चर हुआ है। ये स्टेडियम बन गया था 2 से 3 साल पहले, लेकिन कभी भी आईपीएल होस्ट यहाँ पे नहीं हुआ, आईपीएल का कोई भी मैच यहाँ नहीं खेला गया है। जो हुआ यहाँ पे कुछ सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के मैचेस, बट स्टेडियम पूरा रिवैम्प कर दिया, इसको इंटरनेशनल क्वालिटी का बना दिया। मुल्लापुर स्टेडियम मेरे ही स्टेट में है और बहुत बढ़िया इसकी तारीफ सुनने में आ रही है। मजा आएगा यहाँ पे, होपफुली एक दिन मैच देखने भी जाएंगे जल्दी, बट काफी बढ़िया स्टेडियम की न्यूज आ रही है। और यहाँ की जो पिच है ना, एक बार वो देख लो आप। वैसे यहाँ पे अच्छी स्कोरिंग एक्सपेक्टेड है। जो ग्राउंड की टर्फ बनाई गई है बहुत बढ़िया बनाई है स्कोरर्स के लिए। डोमेस्टिकली कुछ मैचेस में स्कोर कम बने हैं, बट काफी हद तक चेंजेस हो गए हैं to provide better help for batters. But देखना होगा कैसे ये सिचुएशन ठीक करी गई है। और फास्टर बॉलर्स को यहाँ पे मदद होती है, उनको यहाँ पे हेल्प मिल सकती है। अब अगर आप देखो न्यूज़ तो यही है भाई पिच की, क्योंकि मैचेस आईपीएल के कभी नहीं हुए। हम सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के देखेंगे जो भारत की state wise T twenty tournament है, स्टेट वाइज, ठीक है, जिसमें गोवा, दिल्ली, विदर्भा ऐसी टीम्स खेलती हैं। अब देखो यहाँ चार मैचेस हुए हैं मोस्ट रिसेंट, यहाँ पे अच्छा स्कोर हो गया था, पंद्रह में से दस विकेट फास्ट। यहाँ पे डिसेंट स्कोर हुआ था, पंद्रह में से नौ विकेट फास्ट, तीन स्पिन, तीन रन आउट। यहाँ अच्छा स्कोर राजस्थान का, महाराष्ट्र का स्कोर नहीं लगा, तेरह में आठ विकेट फास्ट, पांच स्पिन। या बंगाल झारखंड का मैच हुआ था, हाई स्कोरिंग मैच था, तेरह में दस विकेट फास्ट, दो स्पिन, एक रन आउट। तो ये चार मैचेस मैंने आपको दर्शाने चाहे। छप्पन विकेट गई हैं दोस्तों टोटल, सैंतीस फास्ट को पंद्रह स्पिन और चार रन आउट हुए हैं। तो टोटल एडवांटेज आपको फास्ट बॉलर्स का देखने को मिला है। बाकी भाई नया स्टेडियम है, इसके रंग तो असली देखने को मिलेंगे ही। वैसे वेन्यू स्टैट्स अब जब हम देखते हैं ना, हमें हमेशा इंटरनेशनल स्टार्स के स्टैट्स अच्छे दिखते हैं, बट यहाँ थोड़ा उल्टा हिसाब है। कुछ यहाँ पे जो डोमेस्टिक प्लेयर्स है उनके स्टैट्स ही हैं, क्योंकि सैयद मुश्ताक अली में डोमेस्टिक ही खेले थे। तो यहाँ पे भाई अथर्व टाइडे, जो भाई बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, सुप्रीमली टैलेंटेड, पंजाब के लिए लास्ट ईयर अच्छी नॉक्स खेली थी, कमाल के खिलाड़ी है। Three match one forty one and forty seven का एवरेज है, एक half century, could be a potential game changer, ठीक है। अभिषेक पोरेल बंगाल के विकेट कीपर हैं, यहाँ पे दिल्ली कैपिटल से खेलने वाले हैं, दो मैच 91 एवरेज देख लो, काफी अच्छा है, एक हाफ सेंचुरी भी है। बाकी आप स्टैट्स रीड कर सकते हो, जितेश का भी ठीक है, कुमार कुशाग्रा का ठीक है, यश धुल वन मैच 43 दिल्ली के लिए काफी बड़े प्लेयर बन सकते हैं फ्यूचर में, क्यों अभी आगे बात करेंगे। बाकी विदवत कवरप्पा, मैं लास्ट ईयर भी बोलता था जिस दिन ये खेला सीधा ट्राई करना, इनको ज्यादा मौके ही नहीं मिले भाई, कर्नाटका के लीड बॉलर हैं, अभी बताऊंगा भाई इनके बारे में बहुत बात करनी है हमें, स्पेशल है ये बंदा। तीन मैच सात विकेट, खलील अहमद दो मैच चार विकेट, विकी ओटसवाल चार मैच तीन विकेट, ललित यादव एक मैच दो विकेट, राहुल चहर दो मैच दो विकेट, ठीक है। तो ललित यादव को एक में दो मिली, लेकिन राहुल चहर को दो में ही दो विकेट मिले हैं। तो ये सारी बात हमने कर ली वेन्यू स्टैट की। हेड टू हेड पे हम आ गए भाई, हेड टू हेड टक्कर का मुकाबला है, चाहे वो पंजाब हो चाहे वो दिल्ली, मैच हुए बत्तीस सोलह सोलह, इससे टक्कर का क्या चाहिए। नॉर्थ डर्बी कह सकते हो, नॉर्थ इंडियन राइवलरी, एक तरफ पंजाब है एक तरफ है दिल्ली। सोलह सोलह मैचेस आपको देखने को विनिंग मिली है बत्तीस मैचेस में। नाउ जो क्रूशल चीज है, पिछले दो हेड टू हेड में क्या हुआ पीयूष भाई? भाई पिछले हेड टू हेड में भी आपको कंपटीशन, यहां दिल्ली यहां पंजाब विन, और ये दोनों पिछले साल के ही मैच है, मजेदार मैचेस हुए थे। इनमें से एक मैच मैं देखने भी गया था, बताऊंगा आपको। भाई राइली रसो ने इस मैच में पूरे टूर्नामेंट नहीं चले थे, इस मैच में 82 not out मारे थे। मजे की बात बताऊं, लास्ट ईयर ये दिल्ली में थे, इस बार ये पंजाब से खेलेंगे, इसीलिए इनका स्कोर मैंने दिल्ली के नीचे लिखा है, लेकिन इस बार ये पंजाब की टीम में है। पृथ्वी शॉ चौवन, डेविड वार्नर छियालीस, ईशांत शर्मा दो wicket, Liam Livingstone 94, Atharva Taide 55, जिनका इस वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड है, और ये इकलौता हेड टू हेड अथर्व टाइडे का 55 मारे हैं। प्रभसिमरन सिंह 22, सैम क्यूरन 11 और दो विकेट। ये मैच तो याद ही होगा, हमने जबरदस्त विनिंग करी थी लियाम और सैम क्यूरन की वजह से। सैम हमारे इस मैच में टीम में थे, लियाम हमारे मैच में ऑब्वियसली टीम में रहते हैं, बड़े खिलाड़ी हैं। लेकिन ये वाला मैच भाई, ये मैच मैं देखने गया था, मैच मैंने देखा भी था स्टेडियम से। प्रभसिमरन सिंह ने 103 मारे थे, काफी मौके भी मिले थे, बट 103 रन मारे थे। Sam Curran 20 run zero wicket, Harpreet Brar चार विकेट, नेथन एलिस दो विकेट, राहुल चहर दो विकेट। जबकि दिल्ली से डेविड वार्नर के आए थे चौवन, प्रवीण दुबे सोलह रन एक विकेट, अक्षर पटेल एक रन एक विकेट, ईशांत शर्मा दो विकेट, कुलदीप यादव एक विकेट और मुकेश कुमार के आई थी एक विकेट। ये सब बातें हमें दोस्तों देखने को मिली थी। काफी काम यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, जो किया गया है वो इंटरनेशनल स्टार से किया गया है, लेकिन प्रभसिमरन का भी शतक आया था हेड टू हेड में। अब दोस्तों हम देख रहे हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड। भाई हेड टू हेड में डेविड वार्नर ने बहुत बढ़िया किया है जब भी पंजाब के सामने आए हैं। चार हाफ सेंचुरीज है, चार हाफ सेंचुरीज तो हैं ही, लेकिन 40 की एवरेज भी है। शिखर ने अच्छा किया, 12 मैच 39 की एवरेज से एक शतक तीन अर्धशतक है। तो भाई ये दोनों खिलाड़ी काफी अच्छे दोस्त भी रह चुके हैं। ये सनराइजर्स के दोनों एक टाइम पे ओपनर थे, अब दोनों सनराइजर्स के ओपनर नहीं है, दोनों लेफ्ट हैंडेड प्लेयर आमने सामने होने वाले हैं। पृथ्वी शॉ, वो भी दूसरी टीम्स में, नई टीम्स में। पृथ्वी शॉ 9 मैच 213, 23 का एवरेज है, एक हाफ सेंचुरी है। पंत का ज्यादा अच्छा हेड टू हेड रिकॉर्ड नहीं है। अक्षर पटेल लगभग 24 की एवरेज है, लास्ट ईयर अच्छा खेले थे, लेकिन कमबैक करेंगे अगर इस सीजन में और बल्ले से, तो मुझे लगता है इंडिया की टीम के लिए भी पुश कर जाएंगे। वैसे जडेजा हर बार इनको कॉम्पिटिशन दे देते हैं क्योंकि India already has one left handed batter who can left arm orthodox also, यानी कि लेफ्ट आर्म स्पिन भी डाल सकते हैं। प्रभसिमरन सिंह तीन मैच एक सौ सैंतीस, जिसमें एक शतक आपको लास्ट टाइम देखने को मिला ही था। बाकी लियाम लिविंगस्टोन और राइली रसो का अच्छा रिकॉर्ड है हेड टू हेड में। लियाम का भले ही नॉक एक ही आया हो, बट इनको 25 की एवरेज दे गया वो। राइली रसो का भाई एक चीज बता दूं आपको, राइली रसो की जो ये 87 की नॉक थी वो दिल्ली से खेलते हुए थी, पंजाब से नहीं। इस बार पंजाब की टीम में। बाकी सबका एवरेज दिख रहा है। मिचेल मार्श दो मैच 66, अथर्व तायडे पहले ही हेड टू हेड में 55 मारे थे, जबकि सैम क्यूरन का विद द बैट अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। जॉनी बेयरस्टो ओनली टू मैच 37, लेकिन सैम क्यूरन का बॉलिंग रिकॉर्ड अच्छा है, चार में छह है। और यही अगर अक्षर का देखो 17 में 20 विकेट है, बैट से भी बंदा कंट्रीब्यूट किया था लास्ट टाइम। रबाडा 10 में 13, कुलदीप यादव चार में 5, हरप्रीत बराड़ में 5 में 5। बाकी एक चीज बता दूं, स्पॉइलर अलर्ट दे दूं, मुंबई की टीम में एक 19 साल के साउथ अफ्रीकी बॉलर आ गए हैं जिनको नेक्स्ट रबाडा बताया जा रहा है। देखते हैं क्या उनके बारे में, मुंबई इंडियंस की टीम के बारे में जब बात करेंगे तो बताऊंगा। ईशांत शर्मा चार में चार, अर्शदीप छह में चार, चार में तीन लियाम, राहुल चाहर चार में तीन, खलील अहमद की हेड टू हेड में चार में तीन विकेट है, झाय रिचर्डसन एक में दो। भाई ये बंदा गेम चेंजर है जब भी ये खेले, ये झाय रिचर्डसन जब भी खेले ये गेम चेंजर बनेगा। मार्क माय वर्ड्स, ये बहुत बढ़िया बॉलर है। इनको आईपीएल में ज्यादा मौके नहीं मिले, एक सीजन मुंबई में थे तब इंजर्ड भी हो गए थे, बट ये बंदा बहुत बढ़िया बॉलर है। ट्रस्ट मी, ये खेलेगा तो आपका गेम चेंजर होगा। और trust me when I say this, बहुत लोग ये आपको बोलने वाले हैं कि ये गेम चेंजर हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि सबसे पहले मैंने बोला है। मैं फर्स्ट मैच की वीडियो देख रहा था, जो चीजें मैंने बोली है वही चीजें रिपीट देखने को मिल रही थी हर जगह। बाकी नेथन लीस तीन में दो, ललित यादव चार में दो, बहुत इंपॉर्टेंट रोल तो नहीं रहा इनका, लेकिन नेथन लीस डेथ में बॉलिंग करते हैं। अब सबकी ना हम रिसेंट फॉर्म देखने वाले हैं और यहाँ पे मैं आपको हर प्लेयर के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ, तो फोकस करता यहाँ पे कौन फॉर्म में है, ये बहुत जरूरी होता है टूर्नामेंट की स्टार्ट से जानना। जितेश शर्मा दो इनकी थर्टीज की नौक आई है, भाई ये फिनिशर प्लेयर हैं, ज्यादातर ऐसे ही खेलते हैं, बट मेरे को बहुत पसंद है क्योंकि हमेशा इंटेंट के साथ और तेज खेलते हैं। प्रभ सिमरन का फॉर्म अच्छा है, fifty not out, thirty, fifty four, thirty, domestic level पे काफी एग्रेसिव है, थोड़ा टिक कर नहीं खेलते, मार नहीं जाते, इसलिए जल्दी भी आउट हो सकते हैं। शिखर का फॉर्म में एक फिफ्टी सेवन थर्टी आया, बेस्ट फॉर्म में नहीं है, बट आईपीएल में हमेशा बढ़िया करते हैं। राइली रसो का कुछ ज्यादा अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, पीएसएल में भी खेले थे, बहुत बढ़िया नहीं रह पाए थे। बाकी जॉनी बेयरस्टो 73, 86 not out और 44 40, ये इनफॉर्म प्लेयर आ रहे हैं, हालांकि थोड़ा इंजरी कंसर्न है जॉनी बेयरस्टो का। हरप्रीत सिंह लेफ्ट हैंडेड प्लेयर है, जिनको नहीं पता ये बहुत पहले से आईपीएल में है, लेकिन पिछले पांच छह सीजन इनको किसी ने पिक नहीं किया।
इनफैक्ट लास्ट ईयर जाके ऑक्शन में इनको पिक किया पंजाब किंग्स ने, लेकिन ये आईपीएल में ज्यादा अपना जलवा नहीं दिखा पाए हैं। डोमेस्टिकली छत्तीसगढ़ से खेलते हैं, ठीक ठाक रिकॉर्ड है। मुझे अथर्व तायडे बहुत पसंद है, लास्ट आईपीएल भी बढ़िया खेले, उनतीस चालीस सैंतीस सतानवे तीस चौवन। भाई ये अच्छा प्लेयर है, शॉट्स काफी अच्छे लगाते हैं और ग्राउंडेड भी बढ़िया खेलते हैं, मुझे पसंद है अथर्व तायडे। आई होप इनको पंजाब मौका दे। देन शिवम सिंह, भाई ये बंदे की फॉर्म क्यों अच्छी है पता है, ये टीएनपीएल में खेला था जस्ट लास्ट आईपीएल के बाद। ये बंदा वैसे लोकली दिल्ली का है, बट ये तमिलनाडु शिफ्ट हो गए और तमिलनाडु की लिए क्रिकेट खेलेंगे होपफुली जल्दी, अभी क्वालिफाई हो रहे हैं। बट द थिंग इज ये टीएनपीएल में खेले एंड प्लेड वेरी ब्रिलियंटली। नौ टी ट्वेंटीज में पांच हाफ सेंचुरी थी, चार से पांच हाफ सेंचुरी थी, यकीन मानिए बढ़िया खिलाड़ी है, मौका मिले तो। देन आशुतोष राम बाबू शर्मा, पूरा नाम भी बता दिया आपको, सोचो कितनी सर्च करके आया हूंगा, पूरा नाम तक बता दिया आपको, ठीक है। राम बाबू है इनका मिडिल नेम, 43 10 28 45 4। हालांकि ठीक प्लेयर लगे मुझे, कुछ बहुत बड़ा नहीं किया, but not bad also. Vishwanath भाई ये पंजाब के लोकल टूर्नामेंट से इनको उठाया है, फर्स्ट क्लास ही एक्सपीरियंस है, कहा तो जा रहा है एग्रेसिव नेचर के प्लेयर है। इनकी बहुत कम वीडियो फुटेज वगैरह मुझे देखने को मिली, हर प्लेयर की मैं सर्च करके आता हूँ फिर आपके सामने आके सबका बताता हूँ, बट इनकी मुझे बहुत कम मिली और ज्यादा खेले भी नहीं है, ठीक है। और मे बी लोकल टूर्नामेंट्स में जो न्यूज मुझे मिली ना, आर्टिकल मिले, उस पर पढ़ा मैंने कि भाई एग्रेसिव प्लेयर है इसलिए पिक किया, बाकी देखते हैं। लियाम भाई फॉर्म भी तगड़ा है, जलवा भी है, बल्ले गेंद दोनों से परफॉर्म करता है बंदा। मैंने स्पिन पता है क्यों लिखा है भाई, ये राइट हैंडेड लेग स्पिन और राइट हैंडेड ऑफ स्पिन दोनों कर लेते हैं, तो मैचअप की दिक्कत ही नहीं है। सिकंदर रजा बढ़िया off spinner with the bat भी अच्छे हैं, पीएसएल में लाहौर कलंदर में थे जिन्होंने बिल्कुल इनका अच्छा उपयोग नहीं किया। क्रिस वोक्स इनकी टीम में अच्छी एडिशन है, बॉलिंग ऑलराउंडर, बॉलिंग मीडियम करते हैं और एंड में हिट लगा सकते हैं। सैम कुरैन बहुत बढ़िया टीम है, आधी तो इंग्लैंड की टीम इकट्ठी कर रहे हैं ये मुझे लग रहा है। ऋषि धवन बहुत बढ़िया बॉलर, और ऋषि धवन इस बार अपने साथ बहुत अच्छे बॉलर है, विद द बैट भी देखो फॉर्म लेके आए हैं 72 नॉट आउट, और ये मुंबई इंडियंस के साथ चैंपियन भी बन चुके हैं आईपीएल में। ज्यादा लोगों को नहीं पता, इन्होंने अपने अंडर एक ऐसी टीम हिमाचल जिनको ज्यादा लोग कहते थे यार इनका चांस नहीं है जीतने का, अपने अंडर डोमेस्टिक टूर्नामेंट्स जिताए हैं। और इन्होंने अब पंजाब में एक नया प्लेयर बुलाया है, इन्होंने पंजाब की टीम में ट्रेवर बेलिस को बोला भाई एक स्पिनर लेके आ रहा हूँ टीम में, उनको आप ट्राई करो, और वो नेट्स पे इतना बढ़िया खेले कि पंजाब ने उन्हें ऑक्शन में लिया, बताऊंगा अभी कौन। शशांक सिंह आ गए हैं टीम में। भाई जब ऑक्शन में इनको खरीदा गया शोर मच गया था, क्योंकि शशांक पे जब बिड लगाई गई तो पंजाब वालों ने बोला हमने गलती से लगा दी। उसके रीजन ये थे, दो शशांक सिंह नाम के प्लेयर थे, पंजाब कंफ्यूज था जिन्हें उन पर बिड लगानी थी क्या ये वही है, क्योंकि एक शशांक सिंह दूसरी स्टेट के भी प्लेयर हैं, इफ आई एम राइट शायद बंगाल के, if I am right. Then वहां पे वो शशांक नहीं थे, सही शशांक पे बिड था तो ये खुश हो गए। और ये शशांक कमाल के खिलाड़ी भी हैं, 58 2 विकेट, 28 0 विकेट, 1 0 विकेट। अब एक बात मजे की बताऊं, ये बंदा का मैंने यहाँ मीडियम लिखा हुआ है, बट ये बंदा ऑफ स्पिन भी करता है बहुत मैचेस में, तो ये बंदा राइट हैंड मीडियम भी करता है, ऑफ स्पिन भी करता है। इनफैक्ट इनको मैंने ऑफ स्पिन डालते ज्यादा देखा है, तो दोनों काम कर लेते हैं, लेकिन रिसेंट मैचेस में डोमेस्टिकली मीडियम डाली, तो अब देखते हैं क्या करते हैं, क्योंकि दोनों काम इनको आते हैं। अब जो बढ़िया बात है, विजय हजारे ट्रॉफी में लगातार दो 150 रन की नॉक खेल के आया, लगातार दो बारी 150 मारा है, विच इज नॉट ईजी। तो बंदा फॉर्म में आ रहा है और ये ऑलरेडी चार टीम्स का हिस्सा रह चुके हैं, इन लोगों को पता नहीं होगा, ये ऑलरेडी राजस्थान रॉयल्स का हिस्सा रह चुके हैं, ठीक है। ये लास्ट ईयर सनराइज हैदराबाद में राजस्थान रॉयल्स के डोमेस्टिकली, डोमेस्टिक नहीं मुझे कहना चाहिए, एक वीडियो फुटेज था जिसमें बताया गया था सिक्स हिटिंग कॉम्पिटिशन हुआ इन द टीम, ये बंदा तीन में तीन सिक्स मार के जीता था, ठीक है, तीन गेंद में तीन सिक्स, संजू सैमसन से ज्यादा उन तीन गेंदों में सिक्स थे इनके। तो बंदा बढ़िया है, मेरे को लगता है कि काफी अब सर्च करना इनका नाम ना आपको दिखेगा ऑक्शन में, शायद पंजाब लेना नहीं चाहती थी ये वो, बट बिल्कुल गलत है, बंदा फॉर्म में आ रहा है, काम का खिलाड़ी है। अब यहाँ पे आप देखो बॉलिंग जबरदस्त है, हर्षल वैसे तो रन खा लेते हैं कई बार, लेकिन विकेट टेकर हैं क्योंकि डेथ बॉलर अच्छे हैं। कगीजो रबाडा हम सबको पता है रिगार्डलेस ऑफ फॉर्म इंपॉर्टेंट है। नेथन लीस डेथ बॉलर है, कई बार दो दो विकेट निकाली है। अर्शदीप का फॉर्म कंसर्न है, बट भाई बंदा जबरदस्त है, डंडे निकालता है सीधा अगर यॉर्कर सही बैठे। राहुल चहर पांच मैच में छह विकेट लेके आ रहे हैं। हरप्रीत बड़ा लेफ्ट आर्म स्पिनर है भाई, ये विद द बैट भी काम आ जाता है बंदा, और फॉर्म अच्छा है, तीन विकेट तीन विकेट चार विकेट लेके आया है पिछले तीनों मैच में एक एक विकेट। विदवत करप्पा ऑलरेडी बता चुका हूं, आई थिंक इनकी तेरह टी ट्वेंटीज में तेईस विकेट के करीब है। अभी दिखाऊंगा फुल स्टेट, नोटिस करना, बढ़िया बॉलर है, फॉर्म भी डिसेंट है, one zero two zero two wicket. भाई थयाग राजन को लेके आए लेफ्ट आर्म स्पिनर, जो कि डोमेस्टिकली ठीक खेले हैं, हैदराबाद से खेलते हैं लोकली, बट ठीक ही खेले हैं। जो बंदा आपको जीरो जीरो विकेट दिख रहा है फर्स्ट क्लास में, लेग स्पिनर प्रिंस चौधरी, इनको भाई ज्यादा लोग नहीं जानते हैं, इनकी ही न्यूज थी। ट्रेवर बेलिस को बोला ऋषि धवन ने कि भाई इस प्लेयर को चेकआउट करो, जो उनके कोच है उनको बोला, इनको ट्रायल पे बुलाया गया। भाई ट्रायल पे इस बंदे ने तीन ओवर डाले, चार विकेट निकाली। फिर इनको ट्रेवर बेलिस ने बुलाया, इनके बारे में पूछा और बोला कि जाके दो ओवर और डाल, ये बंदे ने दो ओवर में फिर से जाके दो विकेट निकाल दिए। तो ये बंदा काफी नाम लेके आ रहा है, मतलब ज्यादा लोग आपको बता ही नहीं पाएंगे इनके बारे में, बट इन द कैंप इस बंदे की एक्साइटमेंट है, क्योंकि ये बंदा हर टीम को जो चाहिए होता है। एक टाइम पे मैंने आपको ना आज से पांच साल पहले, ठीक है, चार पांच साल पहले वरुण चक्रवर्ती के लिए बताया था, तब लोग नहीं जानते थे बहुत, तब मैं भी खुद नया था यूट्यूब पे, ठीक है। तो इतनी चीजें बताता हूं भाई, ये चीज हो सकता है दो साल बाद मैं आपको बोलूं कि प्रिंस चौधरी के बारे में आपको बताया, ठीक है, याद रखना तब। अब हम दोस्तों इनकी लाइनअप देख रहे हैं। पंजाब किंग्स बहुत सॉलिड यूनिट तो नहीं है, but they have some potential players जो उनको मैच जिता सकते हैं। विद द बॉलिंग में स्पिन डिपार्टमेंट में कमी है, बट अगर प्रिंस चौधरी नया काम कर देते हैं तो वो एक इनके सुपरस्टार बन सकते हैं, एक्स फैक्टर प्लेयर। बट इनके लिए देखो प्रोबेबल इलेवन प्लस वन यानी इंपैक्ट प्लेयर के साथ बताऊंगा, मुझे लगता है इंपैक्ट प्लेयर प्रभसिमरन सिंह होंगे शिखर के साथ ओपनिंग। लास्ट ईयर भी ये इंपैक्ट प्लेयर रहे थे। आईपीएल में रूल है आप ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी खिलाओ और साथ में एक इंपैक्ट प्लेयर होगा, है ना। Then Atharva Taide, Jonny Bairstow जैसे इंग्लैंड के लिए टू डाउन का रोल मिला हुआ उनको, हो सकता है यहाँ पे भी वही रोल मिले, वैसे ये ओपनिंग भी करना जानते हैं। पांच पे Liam Livingstone, Jitesh, Sam Curran, Harpreet Brar, Harshal Rabada, Rahul Chahar, Arshdeep. Bowling में पांच अच्छे बॉलर हैं। हरप्रीत बरार का अगर दिन अच्छा नहीं जाए, आप पास ऑलरेडी यहाँ पे सैम क्यूरैन और यहाँ पे लियाम लिविंगस्टोन है। डेप्थ अच्छी है टीम में, बढ़िया प्लेयर्स हैं, बैकअप भी अच्छे हैं, ठीक है, they have good backups as well.
अब यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिल रहे हैं सबके फुल स्टैट्स। अब विद द बैट तो आपको देखोगे सबसे ज्यादा एवरेजेस मिलेंगी शिखर धवन की, प्रभसिमरन सिंह की भाई, लेकिन ना ये हरप्रीत बराड़ वगैरह ये सब डोमेस्टिक रिकॉर्ड है, इस वजह से इनकी एवरेज हाई देखने को मिल रही है, ठीक है। शिवम सिंह का एवरेज देख लो, ड्यू टू टीएनपीएल भी काफी हाई है। तो रिकॉर्ड देखो तो इस हिसाब से भी देखो भाई कौन कितने मैचेस खेले। शिखर ने तीन सौ उनतीस मैच में ये एवरेज मेंटेन की है, जो बड़ी थिंग है। रुसो के नंबर्स अच्छे हैं बट फॉर्म अच्छा नहीं है। ओवरऑल किसने कितने मैच खेले, कितनी इनिंग्स, कितने रन, कितनी एवरेज, कितनी हाफ सेंचुरी है, कितनी सेंचुरी है, कितनी विकेट है, हर चीज मैंने बताई है, ठीक है, ताकि आपको सबका ज्ञान रहे। सबके बारे में आपको मैंने रिसेंट फॉर्म समझाई ही है, बाकी मैं आपको एक्सप्लेन पूरा करने ही वाला हूं। अब बॉलिंग में सबके मैचेस, रन, विकेट ज्यादा देखोगे तो काम आए नहीं है प्रिंस चौधरी, लेकिन भाई नाम है जो मैंने बताया, क्योंकि एक ही फर्स्ट क्लास मैच तो खेले हैं। कवरप्पा का तेरह में तेईस बताया था, वही है ये बंदा one to watch out for अगर ये खेल जाए। बाकी हर्षल और रबाडा पे टीम काफी निर्भर करेगी डेथ में। अब इनके लास्ट ईयर के हीरोज देखते हैं, पंजाब के पिछले साल कौन से सितारे चमके थे ये देखते हैं। तो भाई पिछले साल शिखर धवन ग्यारह मैच three seventy three, forty one average, तीन हाफ सेंचुरी। प्रभसिमरन सिंह ज्यादा तो नहीं चले, लेकिन टूर्नामेंट में एक शतक एक अर्धशतक था, और जिस मैच में इनका शतक था वो मैच इनका दिल्ली के विरुद्ध ही था, जैसे आज है। तो हेड टू हेड में भी एक शतक आपको दिखा चुका हूं। जितेश चौदह मैच तीन सौ नौ, तेईस का एवरेज है, बाकी यहाँ चौंतीस का एवरेज, बढ़िया नंबर है लियाम के, ठीक है, बढ़िया नंबर है लास्ट ईयर लियाम के। चलो लियाम अगर फिर से बढ़िया खेल जाए तो पंजाब के लिए बढ़िया है। सैम क्यूरन सत्ताईस का यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एवरेज, एक हाफ सेंचुरी है। रायली रसो नौ मैच दो सौ नौ थे, लेकिन ये खेले दिल्ली से थे, इनका एक ही हाफ सेंचुरी था। अथर्व टाइडे, सिकंदर रजा और हरप्रीत बराड़, सबका रिकॉर्ड देख सकते हो। हरप्रीत बराड़ ने बहुत स्लो सेवेंटी सिक्स किए थे, बाकी ठीक ही खेले थे। अथर्व टाइडे ने बढ़िया दो हाफ सेंचुरीज मारी थी, ठीक है। With the ball last year इनके लिए भाई रबाडा तो देखो की बनते ही हैं, लेकिन लास्ट ईयर रबाडा का दिन नहीं था, दिन क्या सीजन नहीं था, और ये थोड़े इंजरी कंसर्न्स की वजह से छह में सात ही खेले थे, ठीक है, छह मैच खेले थे मुझे कहना चाहिए, और छह में सात विकेट ही लिए थे, तो कुछ खास नहीं किया था। बट अभी भी सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर इनके रबाडा हैं। अर्शदीप सिंह डंडे निकालने भाई तो दो अच्छे डेथ बॉलर हो गए, चौदह में सत्रह। फास्ट बॉलर्स इनके अच्छे हैं, हर्षल लास्ट टाइम बेंगलोर में थे, चौदह में चौदह विकेट है। नेथन एलिस दस में तेरह, इन्होंने स्टेप इन किया था जब रबाडा नहीं खेल पा रहे थे। चौदह में दस विकेट सैम क्यूरैन। भाई हरप्रीत बराड़ तेरह में नौ, लेकिन ध्यान रखना इसमें से चार विकेट दिल्ली की आ गई थी, ठीक है, one of the head to head में। सिकंदर सात में तीन है, लियाम नौ में दो, ऋषि धवन छह में एक है। जो ओवरऑल मैं कहूंगा इनके लिए राहुल चहर लास्ट ईयर उतना नहीं अच्छा किए, चौदह में आठ विकेट, वहां ये फंस गए। बट अगर आपको नहीं फंसना तो आप एक नई चीज ट्राई कर सकते हो, My11Circle ऐप, जो इस बार आईपीएल की स्पॉन्सर है, फैंटेसी पार्टनर है, इसलिए मैंने इनके बारे में आपको बताना अच्छा भी समझा और आपके लिए एक स्पेशल चीज लेके आया हूं। नए हो, पहली बार ही खेलने वाले हो अगर My11Circle पे, वैसे बहुत लोग खेल रहे हैं, फिर भी अगर नए हो फर्स्ट डिपॉजिट कोड यूज करना M E C new, M E C यानी My11Circle न्यू। इससे होगा क्या, आप हजार रुपए डालते हो आपको बारह सौ मिलेंगे, रियल कैश ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा है। ये only for first time deposit users है और उनको पंद्रह सौ बोनस तो वैसे ही मिल रहा है। और साथ में भाई नहीं पता अगर आपको, भाई पहले हफ्ते में लगभग आपको देखो डेट दिख रही है बाईस से छब्बीस मार्च, लगभग पांच दिन, लगभग सात मैच हैं।
हर बंदे को यहाँ अच्छा मौका मिल सकता है जीतने का। अगर वो टॉप टेन में आ रहा है, पहले तो महिंद्रा थार और कैश प्राइजेस अलग, और पहली रैंक पे ना फर्स्ट मैच में तो दो करोड़ प्राइस था, सेकंड मैच में कितना है जाके ऐप पे चेक करो, वन से थ्री करोड़ के प्राइजेस अभी तक यहाँ बताए गए हैं, हो सकते हैं। पहले मैचेस में देखो आपको देखने को दो करोड़ मिल गया, किसी मैच में तीन भी जा सकता है, किसी में एक भी। अब वो देखना होगा कितना जाता है, क्योंकि वो जो इनकी एड भी अगर आपने देखी हो उसमें भी यही बताया गया है, सिराज इनके जो एम्बेसडर हैं उनके द्वारा पहले ही एक, एक करोड़ दो करोड़ है, आगे क्या होगा अब देखते हैं, मेरे को भी आपके साथ ही देखना है। बट एप्लीकेशन अच्छी है, ट्राई कर सकते हो। मेगा कॉन्टेस्ट सिर्फ एक रुपये में खेलना है, आपका नया ऑफर है, अभी डाउनलोड कर लो एप्लीकेशन, लिंक मैंने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, टॉप के कमेंट में, और वन रुपी में ग्रैंड लीग आपको मिल जाएगी। एक टीम लगा सकते हो वन रुपी में, ये पहले बता दूं। बाकी सब ऑफर्स मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए, नेसेसरी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। अब हम दोस्तों बात करेंगे न्यू टीम की, यानी कि आपको दिल्ली की team under the leadership of Rishabh Pant, जिनकी वापसी हो रही है, इनके प्लेयर्स के बारे में अच्छे से समझते हैं। तो सबसे पहले आपको मिलेंगे ऋषभ पंत। भाई फॉर्म पे मत जाओ, वैसे ही काफी टाइम से क्रिकेट नहीं खेले हैं, वैसे भी फॉर्म अच्छा नहीं था, काफी मतलब लग रहा था खुश नहीं है, और जो इनके साथ हुआ वो भी अच्छा नहीं था। बट मैं उम्मीद करूंगा, क्योंकि भाई ये इंडिया के विकेट कीपर रह चुके हैं, कमबैक जबरदस्त हो, क्योंकि कमबैक दिखाती है। देखो खराब टाइम सबका आता है, लेकिन बढ़िया जो कमबैक करता है वो पता लगता है भाई चैंपियन रियल है। अब ऋषभ पंत मेरे हिसाब से चैंपियन रियल है, अगर वो प्रूव कर दें तो बहुत बढ़िया बात है, और वो करेंगे, मेरे को पूरा यकीन है। शाई होप की बात करूं, पांच नौ छह उनतीस इक्कीस इकतीस बत्तीस, डिसेंट फॉर्म है, शायद ना ही खेलें। ट्रिस्टन स्टब्स की उम्मीद कर रहा हूं खेलने की एज फिनिशर, क्योंकि इस टीम के फिनिशर जो होने वाले थे वो तो हो गए बाहर, तो अब ट्रिस्टन स्टब्स से काफी ज्यादा उम्मीद है हैरी ब्रुक की एब्सेंस में, जो कि अब सत्ताईस पंद्रह not out एक विकेट, सोलह और एक विकेट, छप्पन से आ रहे हैं। पीयूष भाई यहाँ विकेट कीपर में लिखा है, यहाँ आपने लिखा हुआ है कि भाई पंद्रह not out एक विकेट, सोलह एक विकेट। भाई ये बंदा एक ये ले लो, एक बंदा राजस्थान रॉयल्स में भी आपको देखने को मिलेगा। साउथ अफ्रीका का जो टैलेंट है ना, विकेट कीपर, ऑलराउंडर, ऐसे ऐसे प्लेयर हैं, बॉलिंग भी कर जाते हैं कभी कभी। तो यही ट्रिस्टन स्टब्स का है। यही जब मैं डोनोवन फरेरिया की बात करूंगा राजस्थान रॉयल्स में, उनका भी यही काम है, विकेट कीपिंग भी करते हैं, बॉलिंग भी कर लेते हैं, ठीक है। तो देखते हैं क्या रोल मिलता है स्टब्स को, बट फिनिशर होने वाले हैं। अभिषेक पोरेल बंगाल के विकेट कीपर हैं, थोड़ा लोअर ऑर्डर में आते हैं, लास्ट ईयर अच्छा नहीं खेले थे जब दिल्ली की टीम में आए थे, हालांकि फॉर्म अच्छा है और इस वेन्यू पे भी आपको मैंने रिकॉर्ड दिखाया था। कुमार कुशागरा सत्ताईस तैंतीस तीस के बाद पांच पंद्रह तेरह तीन तीन। भाई झारखंड के विकेट कीपर हैं और झारखंड के विकेट कीपर कुछ स्पेशल होते हैं। क्या कोई याद आया विकेट कीपर झारखंड के नाम पे? कमेंट करके बता दो, ठीक है। बाकी डेविड वार्नर इकतीस इक्यासी बाईस सत्तर ग्यारह बयालीस फॉर्म में आ रहे हैं, अच्छा खेले हैं। जेक फ्रेजर मैकगर्क, भाई रिकी पॉन्टिंग ने इनको बुलाया, रिकी पॉन्टिंग के मुंह से ना इनकी तारीफ रुकती नहीं है, जो कोच हैं अभी यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स के, बहुत तारीफ करते हैं। भाई यंग प्लेयर है, लेकिन भाई क्या खेला इस बार बिग बैश में, रिकॉर्ड देखो 41, 14, 54, 42, 26, 14, 70। भाई स्ट्राइक रेट देखने वाला होता है बंदे का, बंदा रुकता ही नहीं है। अगर ये स्पिन टैकल कर गया बढ़िया, बहुत बढ़िया, पेस तो ये जबरदस्त मारते हैं, स्पिन टैकल करेंगे या नहीं, क्योंकि इंडियन कंडीशंस में पहली बार ही आए हैं, बस यही देखने वाली बात है। पृथ्वी शॉ का फॉर्म कुछ ज्यादा ही खराब है, एक चौवन आया है, एक ना ये भी देखने को मिलेगा कि भाई शो का शो आता है कि नहीं, क्योंकि ये एक ना लाइमलाइट में रहने वाले खिलाड़ी हैं। क्रिटिसिज्म बहुत मिली है टाइम में, देखते हैं अब क्या करते हैं, क्या लगता है कैसा सीजन जाएगा। देन भाई दिल्ली ने जिस प्लेयर पे बहुत इन्वेस्ट किया यश धुल, क्योंकि भाई ये दिल्ली एकेडमी के ही रहने वाले थे, वहीं से सीखे हैं क्रिकेट। दिल्ली कैपिटल्स में बहुत इनको कॉन्ट्रीब्यूशन किया है इनके काम में। अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप के कैप्टन थे, बढ़िया बैटर हैं, अब ऑल थ्री फॉर्मेट के प्लेयर हैं, सिर्फ 20 साल की उम्र में ही, अब 21 के हो गए हैं बट उस टाइम पे 20 साल के थे जब ऑल थ्री फॉर्मेट प्लेयर हो गए थे। बढ़िया प्लेयर है, फॉर्म भी अच्छा है। रिकी भुई आंध्रा के लिए डोमेस्टिकली खेलते हैं भाई। एक टाइम पे कहा जाता था कि ये सिर्फ लॉन्ग फॉर्मेट प्लेयर हैं, रिसेंटली पावर गेम डेवलप करी और अच्छी फॉर्म में आ रहे हैं, 104 की नॉक भी खेल के आए हैं, फॉर्म बढ़िया है। देन स्वास्तिक चिकारा, भाई अगर पूरे वीडियो की हाईलाइट पूछोगे किसके बारे में पढ़ने में मुझे सबसे ज्यादा मजा आया, तो वो खिलाड़ी था स्वास्तिक चिकारा, जिनको नहीं पता भाई। पहले तो विजय हजारे ट्रॉफी में इन्होंने डेब्यू करी 117 के साथ, बट उसके बाद इनका एक 33 आया, एक 41, बड़े नॉक सिर्फ 117 आए डेब्यू पे ही। बट भाई बंदे की फैमिली फुल ऑफ एथलीट्स है, इनके फादर साहब भी एथलीट है, जिनको नहीं पता ये पहले स्प्रिंट करते थे, रेस में ये भाग लेते थे, उसके बाद क्रिकेटर बने। बहुत जबरदस्त प्लेयर हैं, जिनको नहीं पता कहां से आए, यूपी के लिए खेलते हैं। यूपी टी ट्वेंटी लीग में 3 शतक मारे। इनको आए भाई फोन, इनको आया मुंबई इंडियंस का फोन, ट्रायल देने गए। इनको आया राजस्थान रॉयल्स का फोन, ट्रायल देने गए। कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए ट्रायल देके आए। बट चौथी टीम जिनको इन्होंने ट्रायल दिया था वो आपको देखने को मिल रही है दिल्ली कैपिटल्स, और दिल्ली ने इनको सिलेक्ट किया। बहुत मस्त बंदा काम करके आ रहा है, 3 सेंचुरीज यूपी टी ट्वेंटी लीग में लगा के आ रहा है। ऑफकोर्स डोमेस्टिक टूर्नामेंट है, लेकिन ऐसे प्लेयर ही नाम कमाते हैं जब प्लेटफॉर्म मिलता है, क्योंकि हंगर होगा परफॉर्म करने का। बाकी देखते हैं नर्वस होते हैं या काम करके जाते हैं, क्योंकि नए खिलाड़ी हैं। मिचेल मार्श भाई फॉर्म अच्छा है, रिसेंटली बात हो रही है ऑस्ट्रेलिया के लिए इनको बहुत ज्यादा कैप्टनसी भी मिलने के चांस बन रहे हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, बढ़िया है। Axar Patel with the ball 2 wicket, 2 wicket, bat से भी 31 रन 1 विकेट, इंपॉर्टेंट है। ललित यादव डोमेस्टिकली अच्छा किया है भाई, डोमेस्टिक में है भी हैवी प्लेयर। और जब जब लास्ट ईयर इनको काम नहीं मिला, बट मुझे याद है ऋषभ पंत को इनको अलग भरोसा था जब ऋषभ पंत कैप्टन थे आज से 2 साल पहले, क्योंकि लास्ट ईयर तो पंत का आपको पता ही है क्या हुआ है। जब यहाँ पे ललित यादव थे तो काफी काम इन्होंने किया था, ठीक है। छियासठ प्लस तीन, जब ऋषभ पंत कैप्टन थे, 9 not out 2 wicket, 15 plus 0 wicket और 2 विकेट। बाकी सुमित कुमार जेन्युइन ऑलराउंडर है, लेकिन परफॉर्मेंस नहीं आया खास, इसलिए मैं ज्यादा ध्यान नहीं दे रहा, हरियाणा से खेलते हैं, बट वैसे जेन्युइन ऑलराउंडर है। बॉलिंग में इनको थोड़ा सा रिसेंट में कम टाइम मिला है, बट विकेट नहीं मिला इनफैक्ट, बट बॉलिंग कर जाते हैं। अब यहां देखो बॉलर्स में कुलदीप यादव तो की हैं आपके मेन स्पिनर, नोटिया भी अवेलेबल नहीं है, इनके एब्सेंस में it has to be Jhye Richardson जो स्टेप इन कर जाए, और मेरे हिसाब से खेलेंगे। अभी मैं लाइनअप दिखाऊंगा, फॉर्म ठीक ठाक ही है, बट ईशांत शर्मा का फॉर्म अच्छा है, 1 1 2 2 2 विकेट। खलील अहमद का डोमेस्टिकली अच्छा फॉर्म है, 3 0 1 1 3 विकेट, इनके मेन लेफ्ट आर्मर होते हैं। मुकेश कुमार जब रिसेंटली इंडिया से सीरीज के लिए पिटाई हुई, बट एक्सपेक्टेड है कि खेलेंगे, डेथ बॉलर हो सकते हैं। देन भाई रसिक सलाम, रसिक सलाम को जम्मू कश्मीर पूरा सलाम कर रहा है क्योंकि भाई वहां से आए, तीन टीम्स का हिस्सा रह चुके हैं, Mumbai Indians, Kolkata Knight Riders, इस बार दिल्ली। रिसेंट फॉर्म छह विकेट जीरो तीन एक जीरो। अपने आईपीएल में इन्होंने तीन मैच खेले हैं, आठ ओवर किए हैं, विकेट मिला है जीरो, ठीक है। बट रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा है। राइट आर्म फास्ट ही बोल दो भाई, मीडियम नहीं लिखना चाहिए, फास्ट, ठीक है, बहुत तेज डालते हैं। Praveen Dubey leg spinner three zero one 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 zero zero three wicket, form ठीक ठाक है, कर्नाटका के लिए खेलते हैं डोमेस्टिकली, विद द बैट भी थोड़े रन लगा लेते हैं। Left arm spinner under nineteen world cup दो साल पहले जो खेले थे विकी ओटसवाल, जहां से आपको मैंने बताया आए थे इनके यश धुल, उसी एकेडमी में विकी ओटसवाल खेले थे और दिल्ली कैपिटल्स की ही एकेडमी थी। छह मैच में पिछले छह विकेट निकाल के आ रहे हैं। तो सब प्लेयर के बारे में दिल्ली के भी हमने जान लिया, हम लाइनअप पे आ गए हैं। वार्नर और शॉ की ओपनिंग पार्टनरशिप होने वाली है, इंपैक्ट प्लेयर होंगे मोस्ट लाइकली शॉ, बल्ले से खेलेंगे, गेंदबाजी शायद जब आए तो उनकी जगह दूसरा कोई बॉलर बुला लिया जाएगा, क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर रूल है, आप बैटिंग करवाओ, जब आपकी इनिंग्स चेंज हो जाए आप नया बॉलर ले आओ किसी बैटर की जगह, तो हो सकता है वो शॉ का काम बने। Mitchell Marsh, Yash Dhull, Rishabh Pant, Tristan Stubbs, Lalit Yadav, Axar Patel जो बहुत जरूरी हैं, ठीक है, टीम के लिए एक बैलेंस देते हैं, जाय रिचर्डसन, कुलदीप यादव, मुकेश कुमार और खलील अहमद आपको देखने को मिल जाएंगे। अब आप फुल स्टैट्स इन्फो सबके देख लो भाई। देखो टीम बढ़िया है बट थोड़े से बड़े नाम लैक करती है, अगर अपने बड़े प्लेयर्स के अलावा कुछ यंग प्लेयर्स ढूंढ लेती है बढ़िया कर सकती है। एवरेज वाइज ऋषभ पंत अच्छे हैं, David Warner has to be among the top thirty seven की एवरेज है, सेंचुरीज भी लगाई हुई हैं। रिसेंट टाइम में भाई यश धुल का एवरेज काफी अच्छा रहा है, 45 का, छोटा करियर बट बड़ा काम किया अभी तक, अभी यंग है, काम कर सकते हैं। अक्षर पटेल काफी बढ़िया है, ध्यान रख के चलना भाई। यश धुल ने ना अपना एक बना लिया लेवल डोमेस्टिक में, ये ऑल थ्री फॉर्मेट दिल्ली के लिए खेलते हैं, दिल्ली के लिए ग्यारह में आना आसान नहीं है, तो काम के खिलाड़ी हैं। बॉलिंग में आप सबका रिकॉर्ड देख सकते हो। मुझे झाई रिचर्डसन इसलिए पसंद है, इक्यानवे में एक सौ सोलह विकेटें हैं, ठीक है, हिट भी मार लेते हैं थोड़ा बहुत। बाकी यार ईशांत शर्मा एक सौ पचपन, एक सौ इकतीस विकेटें, नोटिया अभी इंजर्ड है, इनकी एब्सेंस में झाई रिचर्डसन को ही लीड लेनी पड़ेगी बॉलिंग अटैक की। अब दोस्तों आप देख रहे हो दिल्ली कैपिटल के लास्ट ईयर का जो रिजल्ट था अच्छा नहीं था, वार्नर पे काफी टीम ने डिपेंड किया, वार्नर के बाद मानोगे अक्षर के हाईएस्ट स्कोर है, वार्नर ने तो छह हाफ सेंचुरी लगा दी, उसके बाद अक्षर का हाईएस्ट स्कोर आ रहा है, बल्ले से टीम नहीं चली थी लगातार। मार्श का केवल एक हाफ सेंचुरी आया, शॉ फेल हुए, एक हाफ सेंचुरी जरूर आया था और वो हाफ सेंचुरी पंजाब के सामने ही था, ठीक है, हेड टू हेड में दिखा हमने। ललित यादव अच्छा नहीं किए, अभिषेक पोरेल अच्छा नहीं किए, Tristan Stubbs last time Mumbai में खेले थे, अच्छा नहीं किए, ठीक है। बट भाई ट्रिस्टन स्टब्स इस साल सनराइजर्स ईस्टर्न केप के लिए South Africa T twenty league में अच्छी फॉर्म में थे, चैंपियन भी बने हैं। बॉलिंग में मार्श और अक्षर का काम बना, नौ में बारह विकेट मार्श, चौदह में ग्यारह विकेट अक्षर, आठ में दस विकेट ईशांत शर्मा, बाकी दस में दस विकेट एनरिक नोटिया अभी अवेलेबल नहीं है। कुलदीप चौदह में दस, खालिद अहमद नौ में नौ, खलील अहमद मुझे कहना चाहिए, खलील अहमद तो बांग्लादेश के बॉलर हैं यार, ये अपने खलील अहमद है, लेफ्ट आर्म फास्ट, ठीक है। दस में सात मुकेश कुमार, ललित यादव छह में दो, प्रवीण दुबे एक में एक। सारी बात हमने इनकी भी कर ली लास्ट ईयर के स्टैट्स को लेकर भी। अब दोस्तों हम प्लेयर मैचअप्स देखने वाले हैं, क्वालिटी मैचअप्स है, फोकस करना। शिखर धवन वर्सेस ईशांत शर्मा, भाई बड़ा मैचअप है।
भाई दोनों ही दिल्ली के ठहरे और दोनों में आप देखो अगर ईशांत शर्मा ने बैटल विन करा है, तीन बार आउट किया है, बाई चांस अगर ये हो जाता है, सोचो सब लोग शिखर लाने वाले हैं, ईशांत को बहुत कम लोग, बट ईशांत ने तीन बार आउट किया है। वही नहीं, कुलदीप ने भी शिखर को रोक के रखा, सैंतीस में केवल चौंतीस रन करने दिए और दो बार आउट किया। खलील अहमद ने एक बार किया है, भाई झाई रिचर्डसन ने भी एक बार किया टी ट्वेंटी में, एक बार वनडे में भी। तो मैचअप में अगर झाई और ईशांत खेल रहे हैं, थोड़ा रिस्क ले सकते हो शिखर पे, क्योंकि तंग हुए हैं, और Jhye Richardson is a quality bowler जो इनको तंग कर भी सकते हैं, शिखर को आउट कर सकते हैं। प्रभ सिमरन सिंह खलील अहमद के आगे एक बार आउट है, मुकेश कुमार के आगे तीन गेंद जीरो रन एक बार आउट, अक्षर के आगे आउट है, ईशांत के आगे आउट है, बट भाई इन्होंने इसी टीम के आगे अपना शतक लगाया है आईपीएल में, यानी दिल्ली के आगे। जॉनी बेयरस्टो कुलदीप पे आउट हुए हैं एक बार टी ट्वेंटी, दो बार वनडे। खलील के आगे आउट हुए हैं, बाकी वनडे के कुछ मैचअप्स हैं, बाकी कुछ ज्यादा दिक्कत इनको आई नहीं है। I think Axar can be a player जो इनको तंग करे, बट सरप्राइजिंगली अभी तक अक्षर को इन्होंने सही खेला है, क्योंकि ये लेफ्ट आर्म पे फंसते हैं, तो ये चीज देखने वाली है। लियाम भाई ईशांत शर्मा पे तीन बार, भाई ये ईशांत शर्मा कमाल कर रहे हैं क्या, सबको आउट कर रहे हैं। मुकेश ने एक बार आउट किया, अक्षर ने एक बार आउट किया, कुलदीप ने एक बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे। तो ये भाई लियाम ना थोड़े मारने ही जाते हैं, तो हर प्लेयर पे आउट हो सकते हैं, क्योंकि उनकी नेचर है तेज खेलना। जितेश अक्षर के हैं परेशान, पंद्रह में तेरह रन और दो बार आउट हुए हैं। वहीं अगर बात करूं सैम क्यूरैन, नॉर्मल मैचअप्स है। सिकंदर रजा का देख लो, खेलने के चांस कम है, बट अक्षर पटेल पे ये भी आउट हुए हैं वनडे में कुलदीप पे, ठीक है। सारे मैचअप पंजाब की टीम के हो गए। अब दिल्ली से भाई वार्नर बहुत बड़े प्लेयर हैं, बट बड़े प्लेयर को आउट किया बड़े फास्ट बॉलर कगीसो और रबाडा ने, पांच बार रबाडा का शिकार। वोक्स ने दो बार टी ट्वेंटी, पांच बार वनडे, और ये वनडे के मैचेस याद कर लेना, वर्ल्ड कप के मैचेस भी हैं इसमें। सैम क्यूरैन ने दो बार किया है। सबसे बड़ा थ्रेट मुझे जो दिख रहा है ना रबाडा ही दिख रहा है। वोक्स भी अगर बाई चांस खेल जाए काम कर सकते हैं। शॉ राहुल चहर की स्पिन पे दो बार आउट हुए हैं, सैम क्यूरैन पे एक बार, अर्शदीप पे एक बार और हर्षल पटेल पे एक बार। जो मेजर थ्रेट मुझे दिख रहा है इजीली कह सकते हो राहुल चहर, बट तब तक पावर प्ले सर्वाइव कर गए तब तक पृथ्वी शॉ तीस रन तो कर ही देंगे ना मिनिमम, क्योंकि ये अग्रेसिव नेचर के प्लेयर है, मारने जाते हैं। मिचेल मार्श भाई ऑलमोस्ट सबके आगे एक आधी बारी आउट हुए हैं, लेकिन वनडे का रिकॉर्ड देखो तो तीन बार रबाडा के आगे वनडे में आउट है। ओवरऑल राहुल चहर की नौ गेंद लगी उस पर आउट, हर्षल की सात गेंद लगी उस पर आउट, सबके आगे स्लो ही खेले हैं, but Mitchell Marsh is coming in hot form, बहुत बढ़िया खेल के आ रहे हैं ऑस्ट्रेलिया के रिसेंट में। अब यहां आप देख रहे हो ऋषभ पंत, मैचअप में सिर्फ हर्षल के आगे विकेट है। हालांकि रिसेंट फॉर्म ऋषभ पंत का अच्छा नहीं था, पिछले साल इंजर्ड रहे हैं, थोड़ा इन पे ना अभी एक क्वेश्चन मार्क है कि कितना बढ़िया खेल पाएंगे। सैम क्यूरैन ने स्टब्स को आउट किया, बाकी कोई मैचअप में दिक्कत नहीं है। अक्सर नेथन एलिस और शहर के आगे आउट है, शाई होप का मैचअप देख लो, बट खेलने के चांस कम है। तो जो मैचअप्स की थे वो हमने देखे, मजा आया देख के, लेकिन अब सबसे मजा आएगा क्योंकि हम टीम करने जाएंगे, हर प्लेयर का एनालिसिस डीपली बताऊंगा, क्या मैं सोच रहा हूं वो बताऊंगा। चलिए चलते हैं। जब हम टीम सेलेक्ट करने आए तो विकेट कीपर सेक्शन में सबसे पहले ऋषभ पंत मिलेंगे। काफी टाइम से खेल नहीं पाए, लेकिन भाई हम सबको पता है इंडिया के विकेट कीपर रह चुके हैं, एग्रेसिव खेलना इनकी आदत है, तेज खेलना पसंद करते हैं। साथ ही में दोस्तों आपको चॉइस मिलेगी जो इनको एक्चुअली जब इंजरी हुई इनको ऋषभ पंत को, उनको रिप्लेस किया टी ट्वेंटी सीरीज में जितेश शर्मा ने। तो ये भी अच्छे प्लेयर हैं, एग्रेसिव नेचर के प्लेयर हैं, थोड़ा लोअर ऑर्डर में आते हैं, बट ये हमेशा कुछ ना कुछ पॉइंट दे जाते हैं क्योंकि इन्हें तेज खेलना भी पसंद है एंड स्कोरिंग तो बढ़िया है ही, विकेट कीपिंग से भी कैचेस स्टंपिंग दे सकते हैं। आप दोनों को रखना चाहो, जितेश और ऋषभ पंत दोनों को रख सकते हो। मैं अभी ऋषभ पंत की तरफ जा रहा हूं। जॉनी बेस्ट्रो दोस्तों आपको बता दूं बहुत बढ़िया बल्लेबाज है, उम्मीद कर रहे हैं कि टू डाउन हो सकते हैं या फिर कुछ नहीं पता, अगर पंजाब चाहे इनको वन डाउन पे भी रख सकती है। तो यहाँ पे जॉनी बेस्ट्रो भी आपकी एक अच्छी चॉइस है, आप इनके साथ भी जाएं, मैं यही सजेस्ट करूंगा। पर सिमरन सिंह कह लो या सिमरन सिंह कह लो, बहुत बढ़िया खिलाड़ी हैं, बट थोड़े से ऐसे हैं मारने को जाते हैं, जल्दी भी आउट हो सकते हैं। दिल्ली की टीम की कोई बॉलिंग बहुत बढ़िया नहीं लग रही स्टार्ट में, ईशांत शर्मा जरूर हैं जो कि अभी फॉर्म में हैं, बट then again आप सिमरन सिंह को रिस्क ले सकते हो ड्रॉप करने का, मैंने अभी भी ड्रॉप किया है। ट्रिस्टन स्टब्स भी खेलते दिखेंगे, लेकिन एज फिनिशर साउथ अफ्रीका के काफी ताबड़तोड़ खिलाड़ी हैं, साउथ अफ्रीका को भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं इस साल, सनराइजर्स ईस्टर्न केप से काफी अच्छी फॉर्म में थे, तो ट्राई कर सकते हो, बट मैं अभी नहीं ध्यान दे रहा। शाई होप की होप मुझे कम है खेलने की, वैसे वेस्ट इंडीज के अच्छे प्लेयर हैं, काफी टाइम आपने देखा होगा उनके लिए यही अकेले स्कोरिंग करते थे, टीम फ्लॉप हो जाती थी, बट यहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं है आईपीएल में खेलने का। इंटरनेशनल इंडिया से में जब खेले आके, इंडिया से सीरीज हुई थी तब खेले थे, यहाँ पे आए थे, वहां स्कोरिंग करी है, बट मैं अभी टीम में नहीं रख रहा। अभिषेक पोरेल है, डोमेस्टिक प्लेयर बंगाल के, लास्ट ईयर खेले थे दिल्ली से, अच्छा फॉर्म नहीं था, बट कुमार कुशाग्रा भाई झारखंड का विकेट कीपर है, एग्रेसिव नेचर का प्लेयर है, अच्छा खेल के आ रहा है, हो सकता है खेले, बट अभी स्टार्टिंग के मैचेस में मैं इनको प्रेफरेंस नहीं दूंगा, तो मैं भाई सेफ गया हूं जॉनी बेस्ट्रो और ऋषभ पंत के साथ। ऋषभ पंत पे क्वेश्चन मार्क जरूर है कैसा खेलेंगे, बट मैं उनको बैक कर रहा हूं। दोस्तों बल्लेबाजी में आप पास बहुत विकल्प है, लेकिन डेविड वार्नर सबसे सॉलिड विकल्प है, one of the most consistent batters. हाल ही में जो सीरीज हुई थी ऑस्ट्रेलिया की, उसमें भी उन्होंने अच्छी फॉर्म दिखाई थी, स्कोरिंग करी थी, तो मैं इनको प्रेफरेंस दे रहा हूं। और इंडियन कंडीशंस में डेविड वार्नर बहुत रन करते हैं, ये आप जानते ही हैं। देन शिखर धवन, भाई ये एक साल से नहीं खेले थे, आपको पता होगा ये लास्ट आईपीएल के बाद जाके अभी डीवाई पाटिल टूर्नामेंट हुआ एक मंथ पहले, उसमें खेले, लेकिन उसमें आते ही इन्होंने अच्छी फॉर्म दिखा दी। तो शिखर धवन मैं ये नहीं कहूंगा आप सीवीसी कर दो, बट मैं टीम में रख के चल रहा हूं। हाँ अगर आपको करना है, आप बैक करना चाहते हो, क्योंकि भाई टिकने वाले प्लेयर हैं, एंकर हैं, आराम से खेलते हैं, बाकी पंजाब की टीम का रोल है आके मारो, तो ये काम के चक्कर में धवन फायदा उठा सकते हैं। मैं अभी धवन को ही अपनी टीम में रख रहा हूं। पृथ्वी शॉ भाई काफी टाइम से आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, लेकिन भाई एक है चीज जो इनको प्रूव करनी है सबको, या तो इनका बहुत अच्छा सीजन हो सकता है, ये प्रोबेबली मेक और ब्रेक सीजन हो सकता है पृथ्वी शॉ का। I am counting on him to deliver goods, यानी कि बेहतर कर सकते हैं इस साल, बट अभी मैं टीम में फर्स्ट मैच में नहीं ले रहा हूं। ओपनिंग पे है, अच्छा स्लॉट है, सामने अगेन जो बॉलिंग है पंजाब की वो भी कोई बहुत बढ़िया नहीं दिख रही, अगेन रन्स लगा सकते हैं, स्पिन पे जल्दी आउट होते हैं, but Punjab lacks a quality spinner at this point of time. Rahul Chahar अगर फॉर्म दिखाएं तो यहाँ पे दिक्कत आ सकती है। रायली रसो एक हेड टू हेड में लास्ट ईयर अच्छा खेले थे, बट वो मैच ये खेले थे दिल्ली से, अब पंजाब की टीम में है, बट मैं टीम में नहीं रख रहा। अथर्व टाइडे हो सकता है वन डाउन भी आ जाए, प्लेयर अच्छा है, डोमेस्टिक फॉर्म अच्छा है, लास्ट ईयर भी दो हाफ सेंचुरी लगाई थी, हेड टू हेड में पचपन रन है, इस वेन्यू पे थ्री मैच में वन फोर्टी वन रन है, हर चीज बताई है। यश धुल अगेन दिल्ली एकेडमी से आए हैं, रिसेंट बहुत अच्छा फॉर्म है, हो सकता है इनका ये इस बार इतना नाम हो जाए कि अगले सीजन आप हर बारी यश धुल को लो, मिडिल ऑर्डर ये संभाल सकते हैं। जेक फ्रेजर मैकगर्क भाई रिकी पॉन्टिंग के फेवरेट है, मेलबर्न रेनेगेड से यहाँ सीधा ले आया, उनको अग्रेसिव नेचर के प्लेयर हैं, क्या इनको मौका मिलेगा विद वार्नर एंड मार्श? अभी मुझे लग रहा है स्टार्टिंग में मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। हरप्रीत सिंह लास्ट ईयर कुछ फॉर्म नहीं दिखाए थे, रिकी भुई थोड़ा स्लो खेलते हैं, अपनी पावर गेम डेवलप करिए, बट अभी मैं इनको टीम में नहीं रख रहा हूं। भाई शिवम सिंह, शिवम सिंह भी कमाल का खिलाड़ी है। शिवम सिंह टीएनपीएल में गया, बहुत अच्छे नौ मैच में पांच हाफ सेंचुरी लगा के आया। पहले दिल्ली में रहते थे, अब तमिलनाडु में बेस शिफ्ट करा, बस टी ट्वेंटी के बहुत बढ़िया प्लेयर हैं। ऑप्शंस बहुत है इसमें ना, देखो वी सिंह एस सिंह ज्यादा कोई ध्यान देने वाली बात नहीं है, लेकिन भाई एस चिकारा, ये चिकारा बहुत अच्छा डिफरेंशियल है। मैंने आपको बताया था, बहुत डोमेस्टिकली रन्स किया, इनको ट्रायल पर चार टीम्स ने बुलाया, इनका टेस्ट किया कैसी बल्लेबाजी करती है, ऑक्शन में इनको दिल्ली लेके गए। चार टीम ने जब इनको ट्रायल में बुलाया, इनकी लोकल परफॉर्मेंसेज में यूपी टी ट्वेंटी लीग्स में इतना बढ़िया खेले कि इनको बुला लिया गया। भाई तीन तीन शतक मारे वहां पे, बढ़िया खिलाड़ी है। विजय हजारे ट्रॉफी में आते ही इन्होंने सेंचुरी लगाई, लेकिन पिछले चार पांच मैच में ठीक ठाक ही खेले हैं। बट ये बंदा हो सकता है चिकारा, आप मेरे से आके बोलो पीयूष भाई आपने बताया था ये तो बहुत बढ़िया प्लेयर निकला, ध्यान रखना एस चिकारा का, ठीक है। स्वास्तिक चिकारा, इनकी फुल फैमिली एथलीट्स की है, फादर भी एथलीट, ये खुद पहले रेसर थे, तो काफी कुछ कर सकते हैं बढ़िया। बट ऑलराउंडर्स में भाई मिचेल मार्श, अक्षर पटेल, भाई ये दोनों टीम के भाई बेस्ट प्लेयर बने थे last year. Mitchell Marsh top wicket taker थे, Axar second highest scorer, second highest wicket taker थे, ठीक है। तो ये दोनों को रखना है। मार्श ने बल्ले से लास्ट ईयर कम फॉर्म दिखाया, बट रिसेंट फॉर्म अच्छा है, सीवीसी के भी दावेदारी आप दे सकते हो। पंजाब से सैम क्यूरैन को क्या रोल मिलता है वो देखना होगा, बट मुझे लग रहा है दो से तीन ओवर एंड आपको फिनिशिंग करते दिख सकते हैं। प्लेयर बढ़िया है, इनको भी मैं रख रहा हूं। सिकंदर रजा की शायद अभी टीम में जगह ना बने यार, प्लेयर ये भी बढ़िया है, इनको बाहर रखना मुश्किल है, स्पेशली जब आप देखो ना इनकी टीम में स्पिनर नहीं है कोई बहुत बढ़िया राहुल चहर के अलावा, तो हो सकता है सिकंदर रजा को रोल मिल जाए इस बारी। मजा आएगा अगर सिकंदर रजा खेलते हैं, मैं लेके चलूंगा, बट एक्सपेक्टेड है लियाम लिविंगस्टोन स्टार्ट करें, प्रोबेबली मिडल ऑर्डर में आके हार्ड हिटिंग करके देंगे एंड आपको ये एक एडवांटेज हमेशा देते हैं, लेग स्पिन ऑफ स्पिन दोनों डाल लेते हैं, तो ऐसा प्लेयर आप हमेशा अपनी टीम में रखना चाहते हो, इसीलिए लियाम लिविंगस्टोन भी हैं। अब हर्षल पटेल भाई डेथ बॉलिंग का रोल है, लेकर चल रहा हूं, इस वजह से डेथ में आके बहुत बढ़िया बॉलिंग कर सकते हैं। मानता हूं पिछला सीजन अच्छा नहीं रहा, रन खा लेते हैं, बट विकेट टेकिंग बॉलर है, अपने आप को प्रूव करना चाहेंगे। बेंगलोर ने छोड़ा है, क्या ये पंजाब का फायदा बनेंगे क्योंकि महंगे में बिके हैं। क्रिस वोक्स अगर खेलेंगे, अच्छे स्विंग बॉलर हैं, खेलने का चांस थोड़ा कम है और बैट भी हिला लेते हैं, मतलब रन लगा लेते हैं। ललित यादव ऑफ स्पिनर हैं, who can bat as well, खेल सकते हैं, बट देखते हैं कैसे टीम यूज करती है। ऋषि धवन स्विंग बॉलर हैं, ठीक है, बढ़िया प्लेयर है, ये भी बैट चला लेते हैं। सुमित कुमार वैसे तो ठीक ऑलराउंडर है, ज्यादा ध्यान मत देना। त्याग राजन है, ज्यादा स्पिन से काम करते हैं, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी दे देते हैं, बट अभी मैं इतना ज्यादा ध्यान नहीं दूंगा, ठीक है, हैदराबाद के लोकल खिलाड़ी हैं। अब बॉलिंग में भाई अर्शदीप सिंह आपके डेथ बॉलर हो गए, मस्ट है पंजाब के लिए, डेथ बॉलिंग करेंगे हर्षल के साथ, स्टार्ट में भी ओवर करेंगे। अब यहाँ पे आप देखो ना ऑप्शंस में एनरिक नोटिया तो इंजर्ड हो गए, रबाडा है, कुलदीप यादव है। कुलदीप यादव अपनी चाइनामैन से रेगुलर बेसिस पे विकेट निकाल रहे हैं तो निकाल रहे हैं तो आप रख लो, बेटर रहेगा। रबाडा भी इंपॉर्टेंट है, प्लस जो पंजाब की बॉलिंग है उसमें अर्शदीप, रबाडा, हर्षल, तीनों इनके पास ऐसे बॉलर है जो डेथ में भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। They have good fast bowlers, spinners lack करते हैं। आप अभी एक काम कर सकते हो, जॉनी बेस्ट्रो को थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूं मैं अभी, क्योंकि भाई मेरे को ना बॉलर चाहिए, रबाडा भी और कुलदीप भी, तो दोनों को रखने वाला हूं।
फिलहाल रबाडा को पिक करूं, कुलदीप को भी करूंगा, मेरे फाइनल प्लेयर वो हैं, बट सबकी एक्सप्लेनेशन के बाद। मुकेश कुमार हो सकता है कुछ और डेथ में कर जाए, हालांकि रिसेंट में पिटाई हुई है, बट डोमेस्टिक में बढ़िया बॉलर रहे हैं, इंटरनेशनल मौकों में टी ट्वेंटी में अच्छा नहीं कर पाए। Harpreet Brar left arm spinner, last head to head में चार विकेट है, बट ये उतने कंसिस्टेंट नहीं है, विद द बैट भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। राहुल चहर लेग स्पिनर, बढ़िया बॉलर है, लास्ट सीजन अच्छा नहीं था लेकिन। Khaleel Ahmed left arm fast, कुछ नहीं पता लगता, दिल्ली इनको बहुत अच्छा यूटिलाइजेशन दे जाती थी और ये डेथ में आके विकेट ले लेते थे। नेथन एलिस के खेलने के कम चांस है, ईशांत शर्मा के खेलने के थोड़ा से चांसेस जरूर हैं, लेकिन भाई ईशांत शर्मा स्टार्टिंग में स्विंग बॉलर हैं, इनका ध्यान रख लेना, काम आ सकती है इनकी स्विंग, बट ग्रैंड लीग्स में ज्यादा। स्मॉल लीग में झाई रिचर्डसन, जिनका सिलेक्शन नहीं है, आप किसी भी फैंटेसी ऐप पे देख लो, इनका सिलेक्शन आपको नहीं दिखेगा, गेम चेंजर है झाई रिचर्डसन। बिग बैश के one of the best bowlers है ऑस्ट्रेलिया टी ट्वेंटी लीग्स के, अंडर रेटेड है, मुंबई इंडियंस में थे, इंजर्ड हो गए थे, has been part of several franchises, but अच्छे बॉलर है, विकेट टेकर हैं, पहले मैच में मौका मिल सकता है। प्रवीण दुबे कर्नाटका के लेग स्पिनर हैं। चौधरी साहब है भाई, प्रिंस चौधरी के बारे में आपको बताया था, ट्रायल पे आके ओवर्स किए, विकेटें निकाली, इनके कोच ट्रेवर बेलिस खुश हो गए और इनको रखा अपनी टीम में कि भाई आप हमारे लिए मेन स्पिनर का काम कर सकते हो। इनको लोग जानते नहीं है, सिलेक्शन नहीं है, पॉइंटों में सिलेक्शन है इनका, ठीक है, वन परसेंट भी नहीं है, जरूर ट्राई करो अगर खेले तो। रसिक सलाम है, पेस डालते हैं, छत्तीसगढ़ के सामने छह विकेट, लेकिन ज्यादा नहीं चले। देन गेम चेंजर विद्वत कवरप्पा, तीन मैच में सात विकेट इस ग्राउंड पे, स्विंग बॉलर हैं, बहुत बढ़िया पेसर है, इंडिया ए के लिए खेल चुका है, कर्नाटका के लीड फास्ट बॉलर हैं इस टाइम पे। Vicky Ostwal left arm spinner है, अगेन दिल्ली के अकेडमी से दो साल पहले अंडर नाइनटीन में आए थे, वर्ल्ड कप खेले थे, लेफ्ट आर्म स्पिन करते थे। भाई यार झाई रिचर्डसन भी है, कुलदीप यादव भी, तो अभी एक काम करते हैं, थोड़ा डिफरेंट जाते हैं, झाई को भी रखते हैं, कुलदीप को रखना है तो हमें किसी को छोड़ना पड़ेगा ना, कुलदीप को रखने के लिए किसी को छोड़ना पड़ेगा हमें। तो ऑप्शंस में हर्षल, लियाम, अक्सर सैम क्यूरैन, ये थोड़ी सी दिक्कत आ रही है भाई, किसको छोड़ा जाए। चलो एक काम करते हैं, फिलहाल झाई रिचर्डसन की जगह हम कुलदीप यादव अपनी टीम में रख रहे हैं फाइनल प्लेयर, बट मेरी एक नजर रहेगी झाई रिचर्डसन पे, मेरी एक नजर रहेगी क्योंकि भाई मेरे को झाई रिचर्डसन को लेने का मन है, he is a potential game changer जो हमें मैच जिता सकता है। तो फाइनल टीम एक बार देखना जरूर, अभी जो मेरी फाइनल टीम है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। विकेट कीपिंग में Rishabh Pant, David Warner, Shikhar Dhawan, Mitchell Marsh, Axar Patel, Sam Curran, Liam, Harshal, Arshdeep, Kuldeep और रबाडा। जॉनी बेस्ट्रो को आप डाल सकते हो किसी ऑलराउंडर को कम करके, एंड बॉलिंग में झाई रिचर्डसन। इसके अलावा मैं ज्यादा चेंजेस सजेस्ट नहीं करूंगा, यही जो मैंने आपको तेरह प्लेयर बताए इन्हीं में आप चूज करो, ज्यादा अच्छा रहेगा स्मॉल लीग के लिए। हर्षल को कम लोग रखेंगे क्योंकि आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, मैंने डेथ बॉलिंग में बैक किया है, अच्छे प्लेयर लगते हैं मुझे। अब देखो सीवीसी के हिसाब से मुझे मिचेल मार्श एक बहुत अच्छी चॉइस लग रही है क्योंकि आपको बॉलिंग से भी काम दे सकते हैं, विद बैट भी आपको वन डाउन आते दिखेंगे, एग्रेसिव प्लेयर हैं, अगर ये तीस पैंतीस रन भी मारते हैं हमेशा स्ट्राइक रेट के कैचिंग्स में भी पॉइंट दे जाते हैं, चौके छक्के भी लगाते हैं, तो मल्टी डायमेंशनल प्लेयर हैं जो आपको पॉइंट दे के जाते हैं, ठीक है। वाइस कैप्टनसी आप अक्सर सैम क्यूरैन और इवन किसी हार्ड हिटर जैसे डेविड वार्नर को दे सकते हो। मैं अभी थोड़ा सा अक्सर को दिया हूं वाइस कैप्टन। देखो मुझसे पूछोगे तो मेरे को लग रहा है पंजाब बेहतर टीम है, इसीलिए एक दो तीन चार पांच छह प्लेयर मेरे पास पंजाब के हैं, बट पॉइंट इज ये जो मिचेल मार्श और अक्षर है ना, लास्ट ईयर ये बैट बॉल दोनों से कंट्रीब्यूट किए, इसीलिए मैं इनको बैक करूं। Axar is a very improved batter, bowling अब सब जानते हैं, उनकी कैचिंग पोजीशंस में भी अक्सर रहते हैं, तो अक्सर अक्सर पॉइंट देके जाते हैं। और मिचेल मार्श तो वैसे ही काफी अच्छे पॉइंट देते हैं, मार्श मारते भी हैं, ठीक है, रन्स। तो ये दोनों मेरे सीवीसी है, ये है मेरी फाइनल टीम। अपने अकॉर्डिंग आप अपनी चेंजेस कर सकते हो। मैं कल आपके लिए लेके आऊंगा ग्रैंड लीग की वीडियो, ठीक है, ग्रैंड लीग की वीडियो इस मैच की, जिसमें सब चीजें बताऊंगा। हम अपनी फैंटेसी टीम्स बनाएंगे from grand league point of view. Last में ये कहूंगा, नेसेसरी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम का, यूट्यूब का, आपको सब्सक्राइब बटन प्रेस करना है। My11Circle में अब आप दोस्तों दो रुपए लगा के दो ग्रैंड लीग टीम्स भी बना सकते हो, ठीक है। वो कैसे? जस्ट अगर आप नए यूजर हो, लिंक से डाउनलोड करें, इतने सारे ऑफर आपको बताए, खेल कर देखें और काफी अच्छी अपनी टीम्स बनाकर देखें। मैं अगली वीडियो में आपको मिलने आऊंगा, बहुत फायदा उठाने की कोशिश करेंगे। ग्रैंड लीग वीडियो भी देखिएगा और मैच थ्री भी आज ही है, तो वो भी वीडियो देख के जानी है। अगली वीडियो में मिलता हूँ।